हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के हमारे वीडियो को हम कंटिन्यू कर रहे हैं हमारे पिछले वीडियो के साथ। जी, हमारे पिछले वीडियो जो हमने लिया था एक क्वेश्चन का, जो कि एक एग्जामिनेशन क्वेश्चन था, और वो क्वेश्चन कुछ इस तरह से कि रौनक ने परचेज किए 1 मई 2018 को 200 डिबेंचर्स 102 की रेट से एक्स इंटरेस्ट पर। इकतीस, तीस ग्यारह दो हज़ार अठारह को रौनक ने ये डिबेंचर्स विनीता को सोल्ड आउट किए एक सौ तीन रुपये की रेट से कम इंटरेस्ट पर। ब्रोकरेज के लिए इन्फॉर्मेशन थी एक परसेंट की रेट से। इंटरेस्ट पेबल है कंपनी द्वारा 30 सितंबर को और 31 मार्च को। नाउ अभी हमें जो करना है वो है कि in the books of Vinita की किताबों में जर्नल एंट्रीज करनी है। तो गाइज शुरू करते हैं आज का हमारा क्वेश्चन। स्वागत है आपका डॉक्टर विनीता अरोड़ा की क्लास में, और शुरू होते हैं in the books of Vinita. Now देखिए, क्योंकि यहाँ पर अब विनीता का जो रोल है वो परचेजर के रूप में है। हमने आपसे पहले भी बताया है कि जब भी हम परचेजर के रूप में काम करते हैं तो हमारे लिए जो भी सिक्योरिटीज़ होती हैं, जो भी इन्वेस्टमेंट होती है, एक एसेट के तौर पर होती है। तो यानी 30/11/2018 को विनीता ने रौनक से 200 डिबेंचर्स परचेज किए हैं, तो ये 200 डिबेंचर्स, 212% डिबेंचर्स विनीता के लिए एक एसेट होगी और all the assets must be debited, इसलिए हमने इन डिबेंचर्स को, इन 12% डिबेंचर्स को डेबिट कर दिया है। नाउ तो हमने जो परचेज किया है उसके लिए हम जनरल एंट्री करेंगे 12% डिबेंचर अकाउंट टू बैंक। लेकिन साथ-साथ में ये जो डिबेंचर्स परचेज हुए हैं ये कम इंटरेस्ट परचेज हुए हैं, यानी इंटरेस्ट के एडजस्टमेंट के साथ हमें जनरल एंट्री देनी होगी, चाहे एक्स इंटरेस्ट हो चाहे कम इंटरेस्ट हो। तो यहाँ पर कम इंटरेस्ट के साथ किस तरह से एंट्री दी जाती है ये हम आज देखेंगे। तो गाइज, क्योंकि इंटरेस्ट विनीता के लिए एक्सपेंडिचर होगा, यहाँ पर देखिएगा 30/11 को डिबेंचर्स परचेज किए गए हैं और जो कंपनी द्वारा इंटरेस्ट दिया जाएगा, इंटरेस्ट दिया गया था वो 30 सितंबर को दिया था। 30 सितंबर के बाद 2 महीने, अक्टूबर एंड नवंबर, ये 2 महीने के लिए ये डिबेंचर्स रौनक के पास थे और इन 2 महीने के बाद ये डिबेंचर्स विनीता को बेच दिए गए हैं। तो ऐसी कंडीशन में इन 2 महीने का इंटरेस्ट, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी नाउ परचेजर की कि वो सेलर को इन 2 महीने का इंटरेस्ट का पेमेंट करे। So for the expenses interest must be debited. तो फाइनली हमारी एंट्री होगी 12% debenture account, interest account to bank. But अब हम इसके अमाउंट पर चलते हैं। तो अमाउंट के लिए हमने आपको बताया था कि अमाउंट जब भी लिखी जाती है परचेज प्राइस के रूप में लिखी जाती है। तो यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं हमारा परचेज प्राइस क्या होगा। परचेजर के लिए हमने परचेज प्राइस का आपको फॉर्मूला दिया हुआ है। फॉर्मूला ये है कि purchase value plus brokerage plus GST. तो देखिए परचेज वैल्यू कितनी है, ये 200 डिबेंचर्स परचेज हुए हैं 103 की रेट पर, और ध्यान दीजिएगा कम इंटरेस्ट है, यानी इस 103 रुपए में इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है। किस तरह से इसका ट्रीटमेंट किया जाएगा यहाँ पर आप जरूर से देखिए। देखिए 200 डिबेंचर्स को 103 की रेट पर परचेज किया है, प्लस ब्रोकरेज 1% प्लस जीएसटी 18%। अपना कैलकुलेटर के साथ तैयार हो जाइए। यहाँ पर वैल्यू होगी बीस हजार छह सौ रुपये। एक परसेंट बीस हजार छह सौ का निकाला गया तो दो सौ छह रुपये, और दो सौ छह रुपये का अट्ठारह परसेंट निकाला गया तो सैंतीस रुपये। तो गाइज यहाँ पर टोटल वैल्यू जो हमें मिली है वो है बीस हजार आठ सौ तैंतालीस रुपये। यहाँ ध्यान दीजिएगा गाइज, ये जो प्राइस हमने ली थी वो कम इंटरेस्ट ली थी, इसलिए अब जो हमें बीस हजार आठ सौ तैंतालीस रुपये लिखने हैं तो ये वैल्यू हम लिखेंगे बैंक अकाउंट के कॉलम में बीस हजार आठ सौ तैंतालीस। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, यदि आपने कम इंटरेस्ट की प्राइस को परचेज वैल्यू में इंक्लूड किया है तो ऐसी कंडीशन में जो वैल्यू हमें मिलती है उसे 12% डिबेंचर्स के आगे नहीं लिखकर बैंक अकाउंट के सामने लिखा जाएगा, क्योंकि इस वैल्यू में इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है। ये कम इंटरेस्ट वैल्यू है तो कम इंटरेस्ट वैल्यू है इसलिए हमने इसे बैंक अकाउंट के सामने लिख दिया है। अब हम इंटरेस्ट का अमाउंट निकालते हैं। इसके लिए फिर से आपको वर्किंग नोट देना होगा और इंटरेस्ट का अमाउंट कुछ इस तरह से देखिए 200 डिबेंचर्स हैं और इसकी फेस वैल्यू 100 की रेट से, और जो कि हमारा यहाँ पर 12% का डिबेंचर्स है, और क्योंकि हमें दो महीने के लिए इंटरेस्ट पेमेंट करना होगा तो दो महीने के इंटरेस्ट के हिसाब से हमें यहाँ पर देखिए जो वैल्यू मिलती है वो है 400 रुपीज़। तो गाइज हमारे इंटरेस्ट की जो वैल्यू हो गई है वो 400 रुपीज़ है। इस 400 रुपीज़ को यदि हम कम इंटरेस्ट प्राइस में से घटा दें तो हमें यहाँ पर जो वैल्यू मिलेगी वो वैल्यू मिलेगी परचेज प्राइस की, यानी 12% डिबेंचर्स की। तो गाइज यहाँ 12% डिबेंचर्स के लिए हमें जो वैल्यू मिलनी है वो वैल्यू है बीस हजार चार सौ तैंतालीस रुपए। और ये वैल्यू हमारी कहाँ से आई, बैलेंसिंग फिगर ले लीजिए आप, बीस हजार आठ सौ तैंतालीस में से चार सौ रुपये आप माइनस करेंगे तो ये वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो गाइज कम इंटरेस्ट के साथ यदि आपको एंट्री करनी है, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करना है, तो ये अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कुछ इस तरह से होगा। हमारे पिछले वीडियो में हमने आपको एक्स इंटरेस्ट के साथ, यानी जब इंटरेस्ट परचेज प्राइस में मिला हुआ नहीं है तो उसके साथ किस तरह से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करते हैं उसे हमने बताया था। और हमारे इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि यदि इंटरेस्ट साथ में जुड़ा हुआ है, कम इंटरेस्ट प्राइस आपको गिवन है, तो किस तरह से उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होगा, जो कि हमने यहाँ देखा। तो गाइज इकतीस ग्यारह दो हजार अठारह को विनीता की बुक्स में जो जनरल एंट्रीज की जाएंगी वो कुछ इस तरह से की जाएंगी। नाउ अब हम चलते हैं, क्योंकि अब हम इकतीस मार्च पर आ रहे हैं। हमारा जो ट्रीटमेंट तीस ग्यारह को खत्म हो गया, नेक्स्ट हमारा जो ट्रांजेक्शन होगा वो इकतीस मार्च का होगा। तो इकतीस मार्च के ट्रांजेक्शन पर चलते हैं। इकतीस मार्च को विनीता को कंपनी से इंटरेस्ट रिसीव होगा, because it is the income for the Vinita, that means interest account को हम यहाँ पर क्रेडिट कर देंगे और बैंक अकाउंट को डेबिट करते हैं, क्योंकि पैसा रिसीव हो रहा है तो बैंक अकाउंट डेबिट और इंटरेस्ट इज द इनकम, तो हम इस इनकम को डेबिट करेंगे। तो गाइज यहाँ पर देखिए इंटरेस्ट हम कैलकुलेट कर लेते हैं। दो सौ डिबेंचर से सौ की फेस वैल्यू के साथ छः महीने का इंटरेस्ट यहाँ पर कैलकुलेट होगा और बारह परसेंट की रेट से कैलकुलेट होगा। तो देखिए बारह सौ रुपये का इंटरेस्ट यहाँ पर मिलेगा। यहाँ मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ, at the time of paying the interest, जब कंपनी इंटरेस्ट का पेमेंट कर रही है उस समय वो सिक्योरिटीज जिसके भी पास हैं उसे कंपनी कंप्लीट टाइम का पेमेंट कर देगी। ये आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं होगा कि दो महीने यहाँ पर हमने कैलकुलेट कर लिए हैं तो इसलिए रिमेनिंग फोर मंथ के लिए ही विनीता को इंटरेस्ट मिलेगा। इट इज रॉन्ग. यहाँ पर जो इंटरेस्ट मिलेगा वो कंप्लीट सिक्स मंथ का दिया जाएगा, क्योंकि ये दो महीने का इंटरेस्ट विनीता ने रौनक को पेमेंट कर दिया है, तो इसलिए पूरे छह महीने का इंटरेस्ट रिसीव करने का अधिकार राइट विनीता का होगा। तो फाइनली गाइज इकतीस मार्च को एक एंट्री और मुझे यहाँ पर दिख रही है, वो है transferring of interest in profit and loss account. तो हमें किस तरह से इंटरेस्ट को ट्रांसफर करना होगा, देखिए इंटरेस्ट अकाउंट जो क्रेडिट था उसे यहाँ पर रिवर्स इंपैक्ट दे दीजिए, interest account debit to profit and loss account. और यहाँ पर हमारा कितना अमाउंट होगा, देखिए बारह सौ रुपये तो हमारा क्रेडिट इंटरेस्ट है और हमारा डेबिट इंटरेस्ट जो बन रहा है वो फोर हंड्रेड रुपीज़ का है। तो गाइज यहाँ पर बारह सौ माइनस चार सौ, टोटल आठ सौ रुपये का इंटरेस्ट का amount at the time at the end of the year profit and loss account में ट्रांसफर करना होगा। तो गाइज कुछ इस तरह से हमें जनरल एंट्रीज देनी होगी यदि हम in the books of Vinita की बात कर रहे हैं। तो गाइज आज हमने देखा किस तरह से कम इंटरेस्ट के साथ अकाउंटिंग ट्रीटमेंट किया जाता है। तो पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और इस यात्रा को आप चलाते रहिए। हमारे वीडियो को पसंद कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। So guys good bye till tomorrow, bye bye.